दोस्तों, क्या आपको पता है rabim DSR capsule आपको कब लेना चाहिए? नहीं पता है दोस्तों तो कोई बात नहीं, पूरी जानकारी आपको हिंदी में दी जाएगी। हम चार टॉपिक पे बात भी करने वाले हैं दोस्तों, जो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है। तो हम पहले बात करेंगे कि इसका डोज कब लेना है, क्या डोज होता है, इसका साइड इफेक्ट क्या होता है, और तीसरी जो पॉइंट है किस तरह की समस्या में लेना है, चौथी जो पॉइंट है क्या प्रिकॉशन लेना है। तो दोस्तों हम जो बात कर रहे हैं rabim DSR, इसका जो पैक है वह टेन कैप्सूल का है और इसकी जो कॉस्ट वन फिफ्टी रुपीज़ है। इसके अंदर दो मॉलिक्यूल है दोस्तों, एक domperidone thirty M G, rabeprazole twenty M G है। तो दोस्तों हम इसके जो थर्ड टॉपिक है, इसे कब लेना है, किस तरह की समस्या में लेना है, उस पर बात करते हैं। तो दोस्तों जब आपके अंदर एसिडिटी बढ़ती है, यानी आप खाना खाते हैं, आपके पेट में अपचन होती है, आपके फूड का मोमेंट नहीं होता है, जिसकी वजह से आपको समस्या आती है, या जैसे दोस्तों आप कोई कैल्शियम के ट्रीटमेंट आपके अंदर चल रहा है या आयरन का ट्रीटमेंट चल रहा है, या दोस्तों या जैसे कि आपको एंटीबायोटिक का ट्रीटमेंट चल रहा है, तो उस समय क्या होता है कि आपकी एसिडिटी हाई होती है, जिसकी वजह से आपका सीना जलता है, पेट में दर्द होता है और आपको हमेशा इरिटेशन लगा रहता है, जैसे कि बार बार आपको गैस भी रिलीज होते रहती है। तो उस तरह की समस्या में आपको लेना चाहिए। तो दोस्तों आप बात करते हैं इसके डोज के बारे में, यानी सम, जो पॉइंट वन है। तो दोस्तों इसका जो डोज रहता है वह ट्वाइस डेली डोज रहता है, मॉर्निंग और इवनिंग लेना रहता है। मॉर्निंग में आपको खाना खाने के आधा घंटा पहले और शाम को खाना खाने के आधा घंटा पहले, इसे पाँच दिन तक दोस्तों आपको लेना रहता है, अगर आप एक अडल्ट हैं तो। तो दोस्तों अब बात करेंगे इसके दूस-, दूसरे पॉइंट पे, साइड इफेक्ट वाली। तो दोस्तों लेने से पहले डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें। अगर आप खुद से लेंगे तो इस तरह के कॉमन साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि आपको उल्टी आ सकती है, जीभ चला सकता है, पेट में गैसेस हो सकता है, पेट दर्द हो सकता है, सर दर्द हो सकता है, कमजोरी जैसा फील हो सकता है, पेट में गैसेस हो सकता है, डायरिया डिसेंट्री जैसा फील कर सकते हैं दोस्तों, बैक पेन या वीकनेस जैसा महसूस हो सकता है। दोस्तों हम लोग इसके जो लास्ट वाली टॉपिक उस पर बात करेंगे कि प्रिकॉशन क्या लेना चाहिए। तो दोस्तों इसे जब आप लेते हैं तो इतना ख्याल रहे कि आप अल्कोहल वगैरह ना लें, और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा आप खाने को अवॉइड करें, यानी कि जो खाना खाते हैं वो आपको एक फ़िक्स टाइम पे रखें, जैसे मॉर्निंग में, आफ्टरनून में और आपको इवनिंग में लेना है, यानी रात के समय। बीच में जो आप स्नैक्स वगैरह चाय टी ले रहे थे उसे कम कर दें तो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। और सेम कॉम्बिनेशन वाली मेडिसिन ना लें, अगर आप ले रहे हैं तो आपके लिए ज़्यादा वो जैसे कि साइड इफेक्ट के चांसेस बढ़ सकते हैं, यानी डोज बढ़ जाएगा तो आपको तकलीफ बढ़ सकती है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो जरा से भी इन्फॉर्मेटिव लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, यह जानकारी अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। डाउट है तो आप इस वीडियो के नीचे पूछ सकते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।